तो आपको पता है कि विपीसी ट्यारी 3 जो है फाइनली होने जा रहा है जब से यह पेपर लीक हुआ है एक से दो बार इसकी डेट आई उसके पास है वो कोड केस जो आप जानती है गैस टीचर से रिलेटेड है जिनको 25 नमबर का वेटिस दिया जाना है सिक्षा विभाग में नोटिस भी जारी कर दी है तो फिलहाल के लिए जो भी इंपॉर्टेन इंफॉर्मेशन है वो आज की इस वीडियो में है अगर आप बीपीसी ट्यारी 3 में सामिल होने जा रहे हैं तो आपको यह भी पता होना चाहिए कितनी रिख्तियां है और सबसे ज़दा किसमें होने व हो सकता है and seated का exam और आप जानते हो कि TRE3 का होना इसले भी बहुत important है क्योंकि estate होना है और उसके बास आपका TRE4 होना है seated के जस्ट बार तो सारी चीज़ों को बात करने वाले हैं पहली बार आए है तो चैनलों को सब्सक्राइब करके प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजगा टेलिग्राम पे फ्री में है आप आराम से इसको डाउनलोड करके फोन में रख सकते हो आराम से पढ़ भी सकते हैं तेलिग्राम का लिंक आपको जो है कॉमेंट सेक्शन बिल जाएगा वहां से आप चेकाउट कर लेना ठीक है और देखिए मैंने इंडिनाशन मुव्मेंट हो गया, साइन्स हो गया, जी के जी है, सारी पीडियोफ मैंने टेलिग्राम पे भेजी हुई है पहले भी, अभी जस्ट मैंने जस्ट फोड़े दर पहले मैंने साइन्स की भीजी है, तो यहां पर देखने वाले हैं कि आखिर में टियारी 3 से रिलेटेड जो कल नोटीस आई आप जानते ही हो कि 87,000 कुछ पद हैं, इस पे एक्जाम होने जागा है और यह एकल पाली में होगा, एक पाली में पेपर करा लिया जाएगा, 27 से 30 जून के बीश में, 1 से 5, 6 से 8, 9 से 10, 11 से 12 इन सभी का पेपर हो जाएगा, यहां पर आपको पता ही कि 28 से 30 जून के बीश मे आपको प्रॉपर जो है डेट भी देखने को मिलेगा कि किस दिन आपका एक से 5 का है, किस वीश है कभी एक्जाम है, यह भी सारी इन्फोर्मेशन आपको कुछ दिन में ही मिलने वाली है, हां यह जरूर है कि जो प्रॉपर एड्मिट कार्ड आता है, जो आप डाउलोड करे नकल से रिलेटेट कोई और अभी हर्ती उनके जग पर बैट का एक्जाम दे रहा था, तो 6 जून तक सभी जो है डीम से से सेंटर की सूची मांगी गई है, और बहुत जल्द इसके बास यह लो देखेंगे किस तरीके से पेपर कराना है, वैसे भी आप जानते हूं कि 4 जू तो कुछ ऐसा पेपर लिग जैसा ना हो, तो सभी स्टूरिंस के लिए भी बहुत ही फायदा होता, तो यहां पर जो है आपका एडमिट कार्ट आपको 20 तक देखने को मिलेगा, और रिजल्ट देखे, पेपर आपको जून में हो जाएगा, तो यह इंके उपर है, वैसे तो 15 जुलाई की डेट पहले भी थी, कि 15 जुलाई तक टीरी 3 का रिजल्ट आ जाएगा, इसमें आपको थोड़ा बहुत देखने को मिल सकता है आगे, बट जादा ही आगे नहीं करेंगे, क्योंकि बार बार इनका यहीं कहना है, कि हम टीरी 4 की डेट आगे नहीं बढ़ाना चा जाते हैं, वैसे भी लास्ट महीं पेपर है, तो यह लो सक्टमबर में नहीं कराना चाहते हैं, इनका है कि हमको टीरी 4 हर हाल में कराना है और यह तभी पॉसिबल हो पाएगा, जब इसका रिजल्ट सब कुछ हो जाए पहले, तो जब इनकी एक्जाम ही हो जाएगी जून मे तो इनके लिए कोई बहुत बड़ी बात लहीं है, इन्होंने पहले भी बहुत ज़ल्दी, जिजन एक्जाम होता है साम तक आपको आंसर की देखने को मिल जाती है, तो इनके लिए रिजल्ट निकालना भी बहुत ही असान काम है, यह अल्रडी कर चुके हैं, तो आपको रि आपको 90 नंबर ही लेकर आना, पेपर वन हो, चाहें पेपर टू है, अगर आप किसी भी स्टेट के हैं, आपको 90 नंबर चाहिए, तभी आप प्रिफोर में अलिजिबल हो, अदर्वाइस आप बाहर हो जाओगे, क्योंकि अभी दरभूंगा के बयाली सिक्षकों को बाहर कि जिनका नंबर सिटेट में कम था, अभी बाती ही चैकिंग हो रही है, तो सिटेट में, अगर पेपर टू में सिस्टी है, और आप नोट्स लेना चाहते हो, अभी हिस्ट्री का हमने तयार कर दिया है, 49 उपिस में अपले सकते हैं, सोसल साइंस, आप जानते ही हो, साथ नंब आपको कॉमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, तो देखें, सीटेट जुलाई वाले 34 में सामिल हो जाएगा, अच्छा मैंने कल देखा कि क्या क्या बदला होगा, मैंने देखा यूट्यूब बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि यह बदला हो सकता है, तो ऐसा कुछ भी इसमें नहीं हुआ है, बस यह है कि एक्जाम की डेट को बदला गया है, 27 से 30 जून और एकल पाली में परिक्षा होना है, आपने पिछली बार देखा होगा कि जो पेपर हुआ था, जो पेपर लीक हो गया था, 6 to 8 हुआ फिर 1 to 5, एक एक दिन ऐसा रखा था, फिर कुछ एक्जाम क में आपके 19 हजार है, और सबसे ज़्यदा फॉर्म, 2 लाग के उपर ही है, इतने फॉर्म भरे गया है, इसमें 6 to 8 में, 2 लाग से जादा, सोचिए 19 हजार अभ्यरतियों का ही सेलेक्शन होगा, उन 2 लाग में से, तो तयारी इसलिए अच्छे से करो, क्योंकि सीट ज्यादा नहीं है, जितना फॉर्म भरा गया है, और 6 to 8 में आप जानते ही हैं कि बीड और डिलेट दोनों को मोका मिलता है, 1 to 5 में आपके 28 हजार है, बट इसमें भी फॉर्म अच्छा खासा भरा गया है, एक लाग से उपर नहीं है, तो होगा तो 28 हजार का ही न, और वो भी आप जा जार है, तो यह आपकी रिप्तियां है, इतनी रिप्तियां BPSC के दोरा दिया गया है, इसे में आपका सेलेक्शन होगा, चाहें 2 लाग फारा गया है, चाहें मदब मैं सक्षन वाइस बात कर रही हूँ, चाहें 1,500,000 होगा तो उन ही का जो अच्छा खासा नंबर नेकर तो इसलिए मैं बोलना चाहूँगी, जो नोट से हैं पर्ले रिवाइस कर लो, यह मसो चो किया, मेरे दोस ने तो यह किताब खरी दी थी, भीहार स्पेसल, वहां से बहुत कुछ जादा नहीं आता है, कि उसके पास तो यह वाली किताब है, ऐसा बहुत सारी लोग करते हैं, अच्छा तुम कहां से कर रहे हो, किस प्रिवेसर कोशन से कर रहे हो, किस मॉप टेस्ट से, फिर हम भी वही करने लगते हैं, यह गलती मत करना, जो आपके पास नोट से, पहले उसे आपको रिवाइस करना है, उसके पास आपको नई टॉपिक्स पड़ेनी है, देन आपके पास समय मिलेगा, तो आपको अक्स्टा भी पढ़ सकते हो, तो फिलहाल के लमेले आपको पूरी रित्तियां बता दी हैं, और आप बताईएगा कि आपने इसमें से कितने के लिए परफॉम वह रहा है, अच्छा कुछ ऐसे भी हैं, जिनका सिक्स्टूट में सेलेक्शन हो और वो नौ से दस में सिक्षक बनने के लिए अप्लाई कर रहे हैं, और कुछ ऐसे भी है कि मैं पास मैसेज आते हैं कि उनका अल्रेडी हो चुका है, बट उनको घर से बहुत दूर भेज दिया है, और वो घर के आसपास आने के लिए दुबार से पीपर दे रहे हैं, तो आ इन सभी पे वेकैंसे जाएंगी, एक से पांट, छे से आट, नौ से दस, ग्यारा से बारा, अगर आपका एस्टेट क्लियर है, नहीं क्लियर है, तो दुबार से एस्टेट होगा, उसमें आप अप्लाई कर सकते हो, तो इन सभी पे आने वाला है, अगर आपने के वल आपका बीलेट चलेगा, बड़ नौ से दस बारा चाहिए, तो यहां पर मैंने आपको सारी चीज़े बता दी है, और बस एक चीज है कि जितना जल्दी पेपर होगा, उतना ही जल्दी रिजल्ट आएगा, कांसलिंग आपका बहुत जल्द हो जाएगा, वैसे भी आपने द देखा ही होगा, सीम नितीज भी बोलते हैं कि हमने बहुत सारी नौकरिया दी है, आगे भी देंगे, और जो तेजस्वियाद है वो भी बोलते हैं कि हमने बहुत सारी नौकरिया दी है, आगे भी देंगे, खेर कोई बात नहीं इसमें फायदा बस होना चाहिए, कि भरतिया जिसे कि जैसे इस बाद सेलेक्शन हो रहा है आपने देखा होगा टियारी बन में हुआ टियारी टो में हां यह बात और है कि इसमें कुछ सीटे तो बेगार हो गई है क्योंकि कुछ अभियर्थी भी नौकरी करते हैं अब यह तियारी 3 अच्छे से कंप्लीट किया जाएगा क आपका ठी चेजें क्लियर हो चुकी है और आपका टीरी 4 ईसी साल होगा और अगस्त में अगर आपका टीरी 5 होजाता है तो पाइप में आपका जो टीरी 5 है ऴो गी शीज चाहेगा ठीक है तो छलित अ हुई नेक्स लास में थैस आखना केज उमद्लिए तेलिक्ते शेय।